Hello everyone, welcome to current affairs by Ravi. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं 21 अक्टूबर 2024 के daily current affairs के क्वेश्चन। फ्रेंड्स, आज की वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी क्योंकि आज की वीडियो में ना काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आए हैं जिनके एग्जाम में डायरेक्टली आने के चांसेस हैं। तो पूरा वीडियो आपने ज़रूर देखना है, एग्जाम में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। और आपको बताना चाहता हूँ कि हमारी वीडियो ना बिल्कुल अलग रहती है बाकी जो क्लास होती है Current Affairs की, क्योंकि हम ना बिल्कुल डिटेल में आपको पढ़ाते हैं, जितना भी क्वेश्चन होता है ना उस टाइप का, उससे पिछला रिवीजन भी करवाते हैं ताकि आपका ना पिछला भी अप टू डेट रहे। ठीक है, तो चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले हम पिछला एक बार रिवाइज़ कर लेते हैं जो हमने पिछले कल क्वेश्चन पढ़े थे। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, उच्चतम न्यायालय ने नई न्याय की देवी की प्रतिमा का अनावरण किया, इसमें क्या बदलाव किए गए हैं? तो आंसर हो जाएगा, आंखों की बंधी पट्टी हटा दी गई है, तलवार की जगह संविधान की किताब को स्थापित किया गया है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अक्टूबर 2024 में लामलाई महोत्सव का आयोजन किस राज्य में किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा मणिपुर। कौन सा देश भारत सरकार के आइडियाज़ के तहत रुपया रन प्राप्त करने वाला पहला प्राप्तकर्ता बना? मॉरिशस। किस देश ने उन्नत आग उगलने वाली हथियार ड्रैगन ड्रोन तैयार किया है? आंसर हो जाएगा यूक्रेन। अगला क्वेश्चन है, 2025-26 रबी सत्र के लिए गेहूं के एमएसपी में कितने रुपए प्रति क्विंटल की बढ़ोतरी की हुई है? 150 रुपये प्रति क्विंटल। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2024 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन, HDFC bank ने किस देश में अपनी पहली शाखा का उद्घाटन किया है? राइट आंसर हो जाएगा सिंगापुर। किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश के काकसर ब्रिज का नाम बदलकर कैप्टन अमित भारद्वाज सेतु रखा गया है? राइट आंसर हो जाएगा लद्दाख। बहुउद्देशीय पोत एलएनटी परियोजना के पहले जहाज समर्थक का शुभारंभ कहाँ किया गया है? चेन्नई। भारत की पहली बायो पॉलीमर प्रदर्शन सुविधा का उद्घाटन कहाँ किया गया है? पुणे, महाराष्ट्र में। एशिया मानव संसाधन विकास लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया? एम के स्टालिन को। आखिरी क्वेश्चन है रिवीजन का, ऑनलाइन घोटालों से निपटने के लिए सरकार ने किसके साथ मिलकर धोखाधड़ी से बचो अभियान की शुरुआत की है? मेटा के साथ। तो फ्रेंड्स, ये पिछले कल के रिवीजन हो गए, तो बढ़ते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है हमारा, केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय महिला आयोग यानी कि एनसीडब्ल्यू, जिसे कि नेशनल कमीशन फॉर वुमेन भी बोलते हैं, का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए, विजया किशोर रहाटकर। ये नाम आपको ध्यान रखना है, विजया किशोर रहाटकर राष्ट्रीय महिला आयोग की नई अध्यक्ष बनी है। फ्रेंड्स, ये आप इनकी फ़ोटो देखिए और इन्होंने किनका स्थान लिया है? इन्होंने रेखा शर्मा का स्थान लिया है। डिटेल में समझते हैं इस क्वेश्चन को हम। भारत सरकार ने 19 अक्टूबर को विजया किशोर रहाटकर को राष्ट्रीय महिला आयोग का नया अध्यक्ष नियुक्त किया। वह आयोग की नौवीं अध्यक्ष होंगी।
आपको बताना चाहता हूँ, इसी के साथ अर्चना मजूमदार को राष्ट्रीय महिला आयोग का सदस्य नियुक्त किया गया है। राष्ट्रीय महिला आयोग भारतीय संसद द्वारा 1990 में पारित अधिनियम के तहत 31 जनवरी उन्नीस सौ बानवे में गठित एक संवैधानिक निकाय है। देखिए फ्रेंड्स, हमारे क्वेश्चन की टाइप क्या थी? चर्चित महिलाओं की नियुक्ति। तो हम पिछले चर्चित महिलाओं की जो नियुक्तियां या चर्चित महिला से जुड़े जो क्वेश्चन है वो फटाफट से एक बार हम रिवाइज कर लेते हैं, ठीक है। तो भारत में ब्रिटेन की जो पहली महिला उच्चायुक्त बनी है, इनका नाम है लिंडी कैमरून। एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। उसके बाद है जुडिथ सुमिनवा तुलुका किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी? कांगो देश की। भारतीय नौसेना की पहली महिला हेलीकॉप्टर पायलट कौन बनी है? अनामिका बी राजीव। क्लाउडिया शिनबाम किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनी? मैक्सिको। इस क्वेश्चन के एग्जाम में आने के डायरेक्ट चांसेस हैं, ठीक है। मेघालय की पहली महिला पुलिस महानिदेशक कौन बनी? इदाशीशा नोंगरांग। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय यानी कि एएमयू की पहली महिला कुलपति कौन बनी? नईमा खातून। डीबीएस समूह ने किसे पहली महिला सीईओ नियुक्त किया है? टेन सु शान को। भारतीय सशस्त्र बलों को चिकित्सा सेवा की पहली महिला महानिदेशक कौन बनी है? तो राइट आंसर हो जाएगा साधना सक्सेना नायर। लाहौर उच्च न्यायालय को लाहौर उच्च न्यायालय की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश कौन बनी? आलिया नीलम। ब्रिटेन की पहली महिला वित्त मंत्री कौन बनी? रैचल रीव्स। महाराष्ट्र की पहली महिला मुख्य सचिव कौन बनी है? सुजाता सोनिक। भारतीय सेना की पहली महिला सूबेदार कौन बनी? प्रीति रजक। भारत महाराष्ट्र की पहली महिला डीजीपी कौन बनी? नीना सिंह। और उसके बाद है पैंतोकटान शिनावात्रा किस देश की नई प्रधानमंत्री बनी है? थाईलैंड की। तो फ्रेंड्स ये थे पिछले क्वेश्चन चर्चित महिलाओं से जुड़े हुए। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अक्टूबर 2024 में गुजरात और केंद्र शासित प्रदेश दमन और दीव के तट पर तटीय सुरक्षा अभ्यास जिसका नाम है सागर कवच का आयोजन किसके द्वारा किया गया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए, भारतीय तटरक्षक बल, जिसे कि हम इंडियन कोस्ट गार्ड भी बोलते हैं। डिटेल में समझते हैं, भारतीय तटरक्षक बल द्वारा सोलह से सत्रह अक्टूबर को गुजरात और केंद्र शासित प्रदेश दमन और दीव के तट पर तटीय सुरक्षा अभ्यास सागर कवच का सफलतापूर्वक आयोजन किया गया। तटरक्षक क्षेत्रीय मुख्यालय गांधीनगर द्वारा आयोजित यह अभ्यास इस वर्ष का दूसरा संस्करण है और इसका उद्देश्य क्या है? मौजूदा मानक संचालन प्रक्रियाओं को मान्य करके समुद्री और तटीय सुरक्षा तैयारियों को बढ़ाना। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बात आईसीजी की हुई यानी कि भारतीय तटरक्षक बल की हुई है, क्योंकि ये जो सैन्य अभ्यास है ना, इसको भारतीय तटरक्षक बल ने परफॉर्म किया है। तो मुख्यालय कहाँ पे है भारतीय तटरक्षक बल का? नई दिल्ली में। स्थापना हुई थी एक फरवरी नाइनटीन सेवेंटी सेवन को। नए महानिदेशक बने हैं एस परमेश। भारतीय तटरक्षक स्थापना दिवस मनाया जाता है एक फरवरी को और इसकी आदर्श वाक्य क्या है यानी कि स्लोगन क्या है? वयम रक्षाम। क्वेश्चन की टाइप थी हमारी सैन्य अभ्यास। तो हम पिछले सैन्य अभ्यास फटाफट से एक बार रिवाइज कर लेते हैं। संयुक्त सैन्य अभ्यास जिसका नाम है युद्ध अभ्यास, ये भारत और अमेरिका के बीच में होता है। संयुक्त सैन्य अभ्यास अल नज़ा भारत और ओमान के बीच में होता है।
संयुक्त सैन्य अभ्यास मैत्री, ये भारत और थाईलैंड के बीच में होता है। और फ्रेंड्स साथ साथ में मैंने ना आपके सामने आयोजन स्थल भी लिखा हुआ है, तो इसको आप साथ साथ में रीड करते जाइए, ठीक है। संयुक्त सैन्य अभ्यास जिसका नाम है डस्ट लेक, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में होता है। एक्स टाइगर ट्रंप 24 भारत और अमेरिका के बीच में होता है। संयुक्त सैन्य अभ्यास धर्म गार्जियन, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है, भारत और जापान के बीच में होता है। संयुक्त सैन्य अभ्यास मित्र शक्ति, ये भी एग्जाम का मोस्ट फेवरेट क्वेश्चन है, भारत और श्रीलंका के बीच में होता है। उसके बाद है खान क्वेस्ट, इसका आयोजन कहाँ पर हुआ? इसका आयोजन हुआ उलान बटोर मंगोलिया में, ठीक है। इक्कीसवां जो बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास है ना खान क्वेस्ट, उलान बटोर मंगोलिया में इसका आयोजन हुआ। उसके बाद है नौसेना अभ्यास, जिसका नाम है बोंगो सागर, ये भारत और बांग्लादेश के बीच में होता है। संयुक्त सैन्य अभ्यास नोमैडिक एलिफेंट भारत और मंगोलिया के बीच में होता है। संयुक्त सैन्य अभ्यास एक्स एक्वेरियन भारत और मालदीव के बीच में होता है। विनबैक सैन्य अभ्यास भारत और वियतनाम के बीच में होता है। बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास शांति प्रयास फोर का आयोजन काठमांडू नेपाल में हुआ। और इसी के साथ बिरलेस्टिक 2024 सैन्य अभ्यास अजरबैजान, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान में आयोजित हुआ है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। उससे पहले आपको बता दूं फ्रेंड्स, हमारी ई बुक की जो वेबसाइट है वो है W W W dot Ravi books P D F dot com. यहाँ पे जाके आप Ravi Sir की जो Current Affairs है, Polity, History, Geography, हर Subject की ई बुक को बाय करके अपने exam की तैयारी को बहुत मजबूत बना सकते हो। मोबाइल एप्लीकेशन है रवि स्टडी ऐप, इसे आप ज़रूर इंस्टॉल कर लिए। अगर आपने पुराना ऐप इंस्टॉल किया हुआ है उसको आप रिमूव करके नया वाला ऐप अपने इंस्टॉल करना है। इसमें आप क्या होगा, जो daily current affairs हम आपको पढ़ाते हैं ना, तो बारह क्वेश्चन पढ़ाया जाता है, लेकिन अगर आपको पंद्रह क्वेश्चन डेली का टेस्ट लगाना है तो वो ऐप पे अवेलेबल है, ठीक है, इसका कोर्स। और साथ में अगर आपको कोई भी वीडियो कोर्स चाहिए, कोई भी टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी है, ई बुक्स चाहिए, क्लास नोट चाहिए, सब कुछ यहाँ पे आपको मिल जाता है। एप्लीकेशन रवि स्टडी ऐप जरूर इंस्टॉल कर लीजिए। और फ्री पीडीएफ के लिए Current Affairs By Ravi को भी ज्वाइन कर लीजिए टेलीग्राम। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नौ हज़ार टेस्ट रन तक पहुँचने वाले चौथे भारतीय बल्लेबाज कौन बने हैं? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा option B, Virat Kohli. 9000 test run तक पहुंचने वाले चौथे भारतीय बल्लेबाज बने हैं विराट कोहली। डिटेल में समझते हैं, अक्टूबर 2024 में विराट कोहली ने न्यूजीलैंड के खिलाफ पहले टेस्ट की दूसरी पारी में 102 बॉल में 70 रन बनाए। इसी के साथ टेस्ट मैच में उनके 9000 रन पूरे हो गए हैं। विराट कोहली से पहले इस मुकाम पर सचिन तेंदुलकर, राहुल द्रविड़ और सुनील गावस्कर का नाम शुमार है। और चौथे खिलाड़ी कौन बन गए हैं? विराट कोहली। और फ्रेंड्स आपको ना एक और अपडेट मैं देना चाहता हूँ कि अभी जो ICC women's T twenty world cup था ना, ठीक है, जो कल जिसका फाइनल खेला गया, यहाँ पे लिख देता हूँ टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप, इसके जो विजेता रही है ना वो न्यूजीलैंड रही है, ठीक है, न्यूजीलैंड रही है। और न्यूजीलैंड ने ना पहली बार ये खिताब जीता है और किसको हराया है? दक्षिण अफ्रीका को हराया है। तो इसकी जो डिटेल वीडियो है ना वो मैं आपको शाम को प्रोवाइड कर दूंगा और कल इस ये जो क्वेश्चन है ना ये भी आपको मैं कल के Current Affairs में डिटेल में पढ़ा दूंगा, ठीक है। और कल की क्लास जो है ना फ्रेंड्स आपकी मैम ही लेंगी, ठीक है। आज उनकी थोड़ी तबीयत का थोड़ा इशू था इसलिए मैंने क्लास ली है आपकी।
बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। जम्मू कश्मीर के उप मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए, सुरेंद्र चौधरी जो है जम्मू कश्मीर के नए उप मुख्यमंत्री बने हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट समझते हैं। उमर अब्दुल्ला ने जम्मू कश्मीर के मुख्यमंत्री पद की शपथ ली, वहीं सुरेंद्र कुमार चौधरी को डिप्टी सीएम बनाया गया है। जम्मू कश्मीर के उप मुख्यमंत्री सुरेंद्र कुमार चौधरी ने नौशेरा से चुनाव लड़ा था और उन्होंने बीजेपी नेता रविंद्र रैना को 7,819 वोटों के अंतर से हराया था। जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल कौन है? मनोज सिन्हा है, ये आपने ध्यान रखना है। मुख्यमंत्री उमर अब्दुल्ला हैं। बात करते हैं जम्मू कश्मीर के बारे में। जम्मू कश्मीर की दो राजधानियां हैं, श्रीनगर ग्रीष्मकालीन है और शीतकालीन कौन सी है? जम्मू है। स्थापना हुई थी इसकी केंद्र शासित प्रदेश के रूप में 31 अक्टूबर 2019 को। जम्मू कश्मीर के प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान देख लीजिए, किश्तवाड़ राष्ट्रीय उद्यान, सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान, काजीनाग राष्ट्रीय उद्यान, दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान। राजकीय पशु है हंगुल, राजकीय पक्षी है काली गर्दन वाले क्रेन, राजकीय वृक्ष है चिनार, राजकीय फूल है कमल। और आपको बताना चाहता हूँ पड़ोसी केंद्र राज्य और केंद्र शासित प्रदेश कौन कौन से हैं? हिमाचल प्रदेश पड़ोसी राज्य है, पंजाब पड़ोसी राज्य, लद्दाख पड़ोसी केंद्र शासित प्रदेश है। प्रमुख लोक नृत्य देख लीजिए जो कि एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। डमहल नृत्य हर साल एग्जाम में रिपीट होता है। रहूफ नृत्य, कुड नृत्य और हिक्कत नृत्य, सभी के सभी प्रमुख नृत्य कहाँ के हैं? जम्मू कश्मीर के। प्रमुख त्यौहार देख लीजिए आप, हैरत महोत्सव, नवरेह त्यौहार, मेला खीर भवानी उत्सव और लेवेंडर महोत्सव। और जम्मू कश्मीर का संविधान कब लागू हुआ था जब ये राज्य था? 26 जनवरी 1957 को। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, सिविल सेवकों की क्षमता विकास को बढ़ाने के लिए किसने कर्मयोगी सप्ताह या राष्ट्रीय शिक्षण सप्ताह का उद्घाटन किया है? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। डिटेल में समझते हैं, सिविल सेवकों की क्षमता विकास को बढ़ाने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 19 अक्टूबर को नई दिल्ली के डॉक्टर अंबेडकर अंतर्राष्ट्रीय केंद्र में कर्मयोगी सप्ताह या बोल सकते हो राष्ट्रीय शिक्षण सप्ताह का उद्घाटन किया। इसका उद्देश्य पूरे देश में सिविल सेवकों के लिए व्यक्तिगत और संगठनात्मक क्षमता विकास को बढ़ावा देना है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाजी खेल महासंघ यानी कि आईएसएसएफ विश्व कप फाइनल 2024 में भारतीय निशानेबाजों ने कितने पदक जीते हैं? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी, भारतीय टीम ने टोटल मिला के चार पदक जीते हैं। एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। डिटेल में समझते हैं, भारतीय निशानेबाजों ने आईएसएसएफ यानी कि अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाजी खेल महासंघ विश्व कप फाइनल 2024 अभियान में चार पदक जीते हैं। प्रतियोगिता में भारत को दो रजत, दो कांस्य के साथ नौवां स्थान मिला है। चीन कुल आठ पदक के साथ शीर्ष स्थान पे है, ये आपको ध्यान रखना है। आईएसएसएफ विश्व कप फाइनल 2024 जो है तेरह से अठारह अक्टूबर 2024 तक नई दिल्ली के डॉक्टर करनी सिंह शूटिंग रेंज में आयोजित किया गया था। और आपको बताना चाहता हूँ, नई दिल्ली दूसरी बार आईएसएसएफ विश्व कप फाइनल की मेज़बानी कर रही है। इससे पहले 2017 में नई दिल्ली ने मेज़बानी की थी। फ्रेंड, जो भारतीय पदक विजेता है इनके नाम आप देख लीजिए। सोनम मस्कर, इसने 10 मीटर एयर राइफल निशानेबाजी स्पर्धा में रजत पदक जीता है। विवान कपूर, इन्होंने रजत पदक जीता है। अखिल श्योरान कांस्य पदक जीता है और अनंतजीत सिंह नरूका, इन्होंने भी कांस्य पदक अपने नाम करा है।
बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। विश्व सांख्यिकी दिवस 2024 कब मनाया गया, यानी कि वर्ल्ड स्टैटिस्टिक्स डे 2024 कब मनाया गया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए 20 अक्टूबर को विश्व सांख्यिकी दिवस 2024 मनाया गया। 20 अक्टूबर को विश्व सांख्यिकी दिवस पूरे विश्व में मनाया जाता है। विश्व सांख्यिकी दिवस हर पाँच वर्ष में मनाया जाता है और पहली बार 20 अक्टूबर 2010 को मनाया गया था। विश्व सांख्यिकी दिवस का मुख्य उद्देश्य सांख्यिकी के महत्वपूर्ण योगदान को रेखांकित करना, जो नीति निर्माण, सामाजिक आर्थिक विकास और सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए आवश्यक है। और इसी के साथ बताना चाहता हूँ, भारत में जो राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस है वो उनतीस जून को मनाया जाता है। देखो फ्रेंड्स, क्वेश्चन की टाइप थी हमारी दिवस और थीम। पिछले दिवस और थीम फटाफट से एक बार हम रिवाइज कर लेते हैं। तो मिलिट्री नर्सिंग सर्विस का जो 99वां स्थापना दिवस एक अक्टूबर को मनाया गया। दो अक्टूबर 2024 को गांधी जी की कौन सी जयंती मनाई गई? एक सौ पचपनवीं। लाल बहादुर शास्त्री की जयंती का मनाई गई दो अक्टूबर को। विश्व पशु दिवस 2024 चार अक्टूबर को मनाया जाता है। विश्व शिक्षक दिवस पाँच अक्टूबर को। विश्व सेरेब्रल पाल्सी दिवस छः अक्टूबर को। विश्व पर्यावास दिवस सात अक्टूबर को। विश्व कपास दिवस सात अक्टूबर को। और आपको बताना चाहता हूँ आठ अक्टूबर 2024 को कौन सा भारतीय वायुसेना का स्थापना दिवस मनाया गया? बानवा। आगे देखते हैं, विश्व डाक दिवस नौ अक्टूबर को मनाया जाता है। विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस दस अक्टूबर को। अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस ग्यारह अक्टूबर को। विश्व प्रवासी पक्षी दिवस ग्यारह मई और बारह अक्टूबर को मनाया जाता है। स्तन कैंसर जागरूकता दिवस तेरह अक्टूबर को। विश्व मानक दिवस या बोल सकते हो अंतर्राष्ट्रीय मानक दिवस चौदह अक्टूबर को मनाया जाता है। और विश्व खाद्य दिवस सोलह अक्टूबर को मनाया जाता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। झारखंड के नए पुलिस महानिदेशक कौन बने हैं? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी अजय सिंह जो हैं झारखंड के नए पुलिस महानिदेशक यानी कि डीजीपी बने हैं। उन्नीस अक्टूबर 2024 को senior IPS officer Ajay Singh को झारखंड का नया पुलिस महानिदेशक नियुक्त किया गया है। 1989 बैच के आईपीएस ऑफिसर हैं। आईपीएस ऑफिसर अजय सिंह ने आईपीएस अधिकारी अनुराग गुप्ता का स्थान लिया है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने कहाँ कला प्रदर्शनी silent silent conservation from margins to the centre के दूसरे संस्करण का उद्घाटन किया है? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए नई दिल्ली में। डिटेल में समझते हैं इस क्वेश्चन को हम। विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने 17 अक्टूबर 2024 को नई दिल्ली में आयोजित कला प्रदर्शनी silent conservation from margin to the centre के दूसरे संस्करण का उद्घाटन किया। प्रदर्शनी में भारत के 10 राज्यों के 22 राष्ट्रीय बाघ अभ्यारण्यों में रहने वाले 49 आदिवासी कलाकारों की पेंटिंग और कलाकृतियां प्रदर्शित की गई हैं। इसका आयोजन केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के तहत आने वाली संस्था राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण द्वारा आयोजित किया जाता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अक्टूबर 2024 में वैश्विक मानवीय नेतृत्व के लिए 2024 के मानवतावादी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी मोहन जी को। मोहन जी को वैश्विक मानवीय नेतृत्व के लिए 2024 के मानवतावादी पुरस्कार से सम्मानित किया गया।
इंपॉर्टेंट पॉइंट समझते हैं। 19 अक्टूबर 2024 को जोहान्सबर्ग, दक्षिण अफ्रीका में वैश्विक मानवीय नेता मोहन जी को नौवें कॉन्शियस कंपनीज अवार्ड्स कार्यक्रम में उनके वैश्विक योगदान के लिए विशेष सम्मान प्रदान किया गया है। यह प्रतिष्ठित वार्षिक कार्यक्रम उन नैतिक और दूरदर्शी नेताओं को सम्मानित करता है जिन्हें, जिनके कार्य जागरूक नेतृत्व को बढ़ावा देते हैं, लोगों, लाभ और उद्देश्य को एक साथ लाते हैं और एक बेहतर, अधिक टिकाऊ दुनिया को प्रोत्साहित करते हैं। और इनको यह पुरस्कार क्यों मिला है मोहन जी को? यह पुरस्कार उनकी करुणा, दया और अहिंसा पर आधारित शिक्षाओं को मान्यता देता है, जिसने 90 से अधिक देशों में हज़ारों लोगों के जीवन को प्रभावित किया है। क्वेश्चन की टाइप थी पुरस्कार और सम्मान। पिछले पुरस्कार और सम्मान फटाफट से एक बार रिवाइज कर लेते हैं। रैमन मैग्सेसे पुरस्कार 2024 मिला हयाओ मियाजाकी को। सत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2024 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का खिताब मिला आटम, जो कि मलयालम फिल्म है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का खिताब मिला ऋषभ शेट्टी को। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का खिताब मिला नित्या मेनन को और मा, और मानसी पारेख को। अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2024 मिला जैनी अर्पण बेग को कैरोस पुस्तक के लिए। एबल पुरस्कार 2024 का खिताब मिला मिशेल टेलाग्रैंड को, जो कि फ्रांस के हैं। फिजी देश का सर्वोच्च सम्मान companion of the order of Fiji मिला द्रौपदी मुर्मू को। तिमोर लेस्ते के सर्वोच्च नागरिक सम्मान grand collar of the order of Timor Leste Draupadi Murmu को मिला है। और आपको बताना चाहता हूँ, आईआईटी खड़गपुर ने मानद डॉक्टरेट की उपाधि से सम्मानित किया सुंदर पिचाई को, जो कि गूगल के सीईओ हैं। रूस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान order of Saint Andrew the Apostle मिला नरेंद्र मोदी जी को। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति द्वारा सर्वोच्च पुरस्कार ओलंपिक ऑर्डर मिला अभिनव बिंद्रा जी को। फ्रांस के शीर्ष नागरिक पुरस्कार Chevalier de la Legion d'Honneur मिला रोशनी नादर मल्होत्रा को। 2024 का नेल्सन मंडेला पुरस्कार राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य एवं तंत्रिका विज्ञान संस्थान निमहंस को मिला है। विश्व अंतरिक्ष पुरस्कार 2024 चंद्रयान थ्री मिशन को मिला है। तैंतीसवां सरस्वती सम्मान मिला है प्रभा वर्मा को। अगला क्वेश्चन है, अक्टूबर 2024 में चार अमृत फार्मेसियां खोलने वाला पहला कोयला कंपनी कौन सी बनी है? तो राइट आंसर हो जाता है option A South Eastern Coalfields Limited, यानी कि एस ई सी एल। आपको बताना चाहता हूँ साउथ ईस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड चार अमृत फार्मेसियाँ खोलने वाली पहली कोयला कंपनी बनी है। डिटेल में समझते हैं, कोल इंडिया की छत्तीसगढ़ स्थित सहायक company South Eastern Coalfield Limited S E C L ने अपनी चौथी अमृत फार्मेसी खोली है, जिससे यह ऐसा करने वाली पहली कोयला कंपनी बन गई है। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा 2015 में शुरू की गई अमृत फार्मेसियाँ रियायती दरों पर दवाइयाँ, प्रत्यारोपण और शल्य चिकित्सा संबंधी उपभोग्य वस्तुएं उपलब्ध कराती हैं। एस ई सी एल की चार फार्मेसियाँ बिलासपुर में हैं, गेवरा, सोहागपुर जो कि मध्य प्रदेश में है और चीरी जो कि छत्तीसगढ़ में है स्थित है, जो कैंसर और हृदय संबंधी बीमारियां जैसी गंभीर स्थितियों पर ध्यान केंद्रित करती है। एस ई सी एल की हुई है 1985 में इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय बिलासपुर छत्तीसगढ़ में है और ये इसकी जो मूल कंपनी है कोल इंडिया लिमिटेड है। आज की वीडियो का हम आखिरी क्वेश्चन कर लेते हैं, इसको आप ट्वेल्व नंबर मार्क कर लीजिए, पहले वाला ग्यारहवां नंबर था। डब्ल्यू आर शतरंज मास्टर्स कप किसने जीता है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी, अर्जुन एरिगेसी ने डब्ल्यू आर शतरंज मास्टर्स कप अपने नाम करा है। डिटेल में समझते हैं, भारतीय ग्रैंड मास्टर अर्जुन एरिगेसी ने फ्रांस के मैक्सिम वचियर लाग्रेव को हराकर 2024 डब्ल्यू आर शतरंज मास्टर्स कप जीत लिया है। भारतीय ग्रैंड मास्टर अर्जुन एरिगेसी इस दौरान क्वार्टर फाइनल में विदित गुजराती और फिर सेमीफाइनल में आर प्रज्ञानंदा को पराजित करते हुए फाइनल में जगह बनाई थी। और मैं आपको बताना चाहता हूँ डब्ल्यू आर शतरंज मास्टर्स कप 2024 जो है इसका आयोजन कहाँ पर हुआ? इंग्लैंड के लंदन में। तो फ्रेंड्स आज के आपको मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्वेल्व क्वेश्चन करवा दिया। अब आपके लिए दो क्वेश्चन का टेस्ट है जिसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। तो पहला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय महिला आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया है? चार ऑप्शन है आपके पास, आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। दूसरा क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर के उप मुख्यमंत्री कौन बने हैं? चार ऑप्शन है। तो फ्रेंड्स हमारी वीडियो कंप्लीट हो गई है। आई होप आपको वीडियो क्वालिटी, वीडियो कंटेंट पसंद आया होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आई है वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी दें कि आपको वीडियो कैसी लगी। और फ्रेंड्स आप हमारा mobile application Ravi study app जरूर इंस्टॉल कर लें अपने फ़ोन में बेस्ट क्वालिटी कंटेंट के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.